Hello everyone, welcome to Techno Ruhez and almost social. जी हाँ, दो चैनल में आपका स्वागत है और यहाँ पे इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे कि आप कैसे जो वो गाने सुन के पैसे कमा सकते हैं। जी हाँ, सुनने में थोड़ा अजीब लग रहा है लेकिन सुन के ही आप पैसे कमा सकते हैं। कुछ इस तरीके की चीज़ें भी यहाँ पे होती है। हमें पता है कि आपको Almost Social अखिल के चैनल पे तो बहुत सारे उन्होंने वीडियोस बनाए कि आप किसी भी तरीके के टाइप के जो वो हरकतें करके यानी कि काम करके पैसे कमा सकते हैं। यहाँ पे एक और तरीका आया है जहाँ पे आप गाने सुन के भी पैसे कमा सकते हैं। यहाँ पे आप लोगों को आगे अखिल बताएंगे कि इसके अंदर कैसे आप पैसे कमा सकते हैं। एंड में आपको बताएंगे वहां पे अगर आप पूरा वीडियो देखेंगे तो ही आपको समझेगा कि इसके अंदर अच्छाई क्या है, बुराई क्या है, वाकई में आपको पैसे मिलते हैं, पैसे नहीं मिलते हैं। अगर आप ये वीडियो को देखेंगे तो ही आपको यहाँ पे सारी जानकारी मिल जाएगी। तो अखिल के ऊपर मैं छोड़ता हूँ, अखिल आप समझाइए इनको कि ये ट्रिक कितनी जो वो चलती है।
Thank you so much Ruhez. तो गाइस, जैसा आपको रुहेज ने बताया, मैं आपको इस वीडियो में पांच ऐसी वेबसाइट्स के बारे में बताने वाला हूं जिन्हें यूज करके आप गाने सुनते हुए पैसे कमा सकते हैं। जी हाँ, बाकी डिटेल्स डेफिनेटली आने वाली है और आप इस वीडियो को एंड तक देखना मत भूलिए, क्योंकि मैं इस चीज़ के पीछे कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स आपको बताने वाला हूं कि आप सच में पैसा कमा सकते हैं, कमा सकते हैं तो कितना कमा सकते हैं, जैसा आपको रुहेज ने बताया। तो आप इस वीडियो को प्लीज़ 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 एंड तक देखना मत भूलिए। सिर्फ वेबसाइट देख के आप इस वीडियो को एंड मत कीजिए, क्योंकि हो सकता है आपके लिए बाकी आने वाली इन्फॉर्मेशन काफ़ी यूजफुल हो। और दोस्तों एक बात और, हम रेगुलरली Almost Social चैनल पे इसी तरीके के वीडियोस करते रहते हैं कि आप कैसे डिफरेंट तरीकों से ऑनलाइन पैसे कमा सकते हैं। तो अगर आप चाहें तो आप जाके चैनल को चेक कर सकते हैं, आपको चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इसी वीडियो के। आप ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए चलिए बात करते हैं वेबसाइट नंबर वन की। वेबसाइट नंबर वन है म्यूजिक एक्सरे। यहाँ पे आपको नए नए आर्टिस्ट के नए नए सॉन्ग को रेट करना होता है। अब ये जो रेट होता है ये in a form of survey होता है जो काफ़ी क्विक होता है। आपको यूजुअली टेन सेंट पर फॉर्म जो आप पर रेटिंग करते हैं आपको टेन सेंट मिलता है। और इनका जो मिनिमम थ्रेशोल्ड है, जो मिनिमम पे आउट है, वो है ट्वेंटी डॉलर जो आपको पे होता है पेपाल के द्वारा। नंबर दो है स्लाइस the पाई। अब ये म्यूजिक एक्सरे के ऊपर ही बेस्ड है, पर यहाँ पे आपको सिर्फ रेटिंग या सिर्फ सर्वे फॉर्म पे क्लिक करके चीजें नहीं करनी होती है। यहाँ पे आपको एक छोटा सा डिटेल्ड रिव्यू लिखना होता है। जी हाँ, तो आपको मिनिमम सिक्सटी सेकेंड तक एक गाने को सुनना होता है जिसके पहले कि आप उसके रिव्यू को लिखना स्टार्ट करें। और मैं आपसे सजेस्ट करूंगा कि अगर आप इस वेबसाइट को यूज़ करते हैं तो आप गानों को पूरा सुनिए, उसके बाद में आप रिव्यू लिखिए, क्योंकि यहाँ पे रेलेवेंट रिव्यूज़ को ज़्यादा रेटिंग मिलती है, उसी उसी हिसाब से आपकी जो पर रेटिंग की जो प्राइस होती है वो आपकी इंक्रीज होती रहती है, जो स्टार्ट होती है लगभग दो सेंट से और एंड होती है लगभग ट्वेंटी सेंट पर रेटिंग, जो काफ़ी अच्छा अमाउंट है। नंबर तीन की बात करें तो वो है रेडियो रॉयल्टी। अब रेडियो रॉयल्टी जैसा कि एक नॉर्मल रेडियो है, ऑनलाइन रेडियो है, यहाँ पे आपको गाने रेडियो सुनने के लिए आपको पैसे मिलते हैं। कैसे मिलते हैं? ऑफ कोर्स आपको जब आप रेडियो सुनेंगे तो आपको बीच में एड्स आते रहेंगे, उन ऐड को भी आपको स्किप नहीं करना है, आपको डेफिनेटली उस ऐड को देखना है या सुनना है।
अब कुछ कुछ टाइम बाद में, हर 10-15 मिनट के बाद में आपको एक कैप्चा कोड एंटर करना होता है, क्योंकि वो ये चाहते हैं कि आप ये चीज़ सच में सुन रहे हैं या आप इसको ऑन करके कहीं नहीं जा रहे हैं। तो आपको हर कुछ मिनट्स में कैप्चा कोड एंटर करना होता है जस्ट टू प्रूव कि आप अभी भी उस गाने को सुन रहे हैं। आप लगभग हर एक 10 मिनट के लिए लगभग मान लीजिए आप 10 सेंट कमा लेते हैं। नंबर चार है हिट प्रेडिक्टर। अब ये भी बाकी सभी वेबसाइट्स की तरह काम करता है। यहाँ पे भी आपको रेटिंग देनी होती है नए नए गानों को, नए नए आर्टिस्ट के जो ट्रैक्स होते हैं उनको, और रेटिंग देने के लिए आपको पॉइंट्स मिलते हैं। अगर आप चाहें तो आप अमेजॉन गिफ्ट कार्ड में उसको कन्वर्ट कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो उसको कैश फॉर्म में कन्वर्ट करके विड्रॉ भी कर सकते हैं। Last but not the least वो है रिसर्च डॉट एफ एम। ये जो प्लेटफॉर्म है, ये वेबसाइट और ऐप एंड्रॉयड और आईओएस दोनों के लिए भी अवेलेबल है। तो अगर आप यूज़ करना चाहें एप्लीकेशन को तो आप यूज़ कर सकते हैं अपने फ़ोन पे। यहाँ पे भी आपको रेटिंग देनी होती है, रेटिंग करने के बाद आपको पॉइंट्स मिलते हैं। अगर आप चाहें तो आप उसको गिफ्ट कार्ड में कन्वर्ट कर सकते हैं, नहीं तो आप कैश विड्रॉ कर सकते हैं पेपाल के द्वारा। तो दोस्तों ये हैं कुछ वेबसाइट जिनको यूज़ करके आप गाने सुनते हुए पैसे कमा सकते हैं। पर एक हार्श रियलिटी कुछ जो आपको मालूम होनी चाहिए वो ये है, पहली चीज़ कि क्योंकि number of registration is always more than the available work, काफ़ी केसेस में ऐसा होता है कि आप वेबसाइट पर रजिस्टर भी होते हैं पर आपके पास में कोई काम नहीं होता है। जी हाँ, आपके पास में कोई म्यूज़िक ही नहीं होता है सुनने के लिए, ताकि आप उसके ऊपर रेटिंग नहीं दे पाएंगे, और रेटिंग नहीं दे पाएंगे तो ऑफकोर्स पैसे नहीं कमा पाएंगे। तो मैक्सिमम वेबसाइट का यही सीन है, क्योंकि नंबर ऑफ रजिस्ट्रेशन बहुत ज़्यादा हैं, काम कम है, तो इस वजह से हो सकता है मैक्सिमम केसेस में आपको ये देखने को मिले कि नो अवेलेबल वर्क। तो ऐसा काफ़ी केसेस में हो सकता है। तो ये पहली चीज़ है जो आपको डेफिनेटली ध्यान रखनी है। दूसरी चीज़ जो आपको ध्यान रखनी वो ये है कि आप गाने सुनते हुए अगर आप पैसे कमाने की अगर आप एक्सपेक्टेशन रखते हैं तो मैं आपको डेफिनेटली बताना चाहूँगा एडवांस में कि आप कुछ ही पैसा कमा पाएंगे। जी हाँ, अगर आप एक्सपेक्ट करते हैं कि आप ये करते हुए अपना घर चला पाएंगे, जी नहीं, ये सिर्फ एक एक्स्ट्रा सोर्स ऑफ इनकम हो सकता है, जो कि अगर आपके पास में फ्री टाइम है तो आप गाने सुनते हुए इन चीज़ों को करके थोड़ा सा एक्स्ट्रा पैसा कमा सकते हैं, या फिर गिफ्ट कार्ड्स को इकट्ठा कर सकते हैं। पर अगर आप ये सोचते हैं कि इसके ज़रिए आपका घर चल जाएगा तो जी नहीं, मैं माफ़ी चाहूँगा, ये एक सही तरीका नहीं होगा। ये उन्हीं लोगों के लिए अच्छा है जिनके लिए फ्री टाइम है, they have love for music, तो वो डेफिनेटली ये चीज़ कर सकते हैं। और तीसरी चीज़ मैं आपको सजेस्ट करूंगा, अगर आप इस चीज़ को यूज़ करके थोड़ा सा भी पैसा कमाने की एक्सपेक्टेशन रखते हैं तो मैं सजेस्ट करूंगा आप सभी वेबसाइट पर रजिस्टर कीजिए, सभी वेबसाइट को साथ ही में यूज़ कीजिए। तो जैसा मैंने आपको पॉइंट वन में बताया, हो सकता है काफ़ी वेबसाइट में आपको ये दिखे कि काम ही अवेलेबल नहीं है, तो अगर किसी वेबसाइट में काम अवेलेबल नहीं है तो डेफिनेटली आप दूसरी वेबसाइट को यूज़ कर सकते हैं उसी टाइम पे, ताकि अगर आपके पास में कोई फ्री टाइम है तो आप डेफिनेटली उस चीज़ को यूज़ कर रहे हैं कुछ सेंट्स कमाने के लिए। तो दोस्तों इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। Thank you so much Ruhez for including this in this video. तो दोस्तों मैं आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आए। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए, शेयर करना मत भूलिए, कमेंट करना मत भूलिए, techno ruhez को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, और अगर आपने Almost Social अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वो भी कर लीजिए। तो मैं आपको मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।